नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel Sadabad kesari पर, जहां है किसान हित सर्वोपरि और किसानों को इस वर्ष अच्छे से अच्छा भाव मिले इसके लिए आपका भाई आपका मित्र लगातार प्रयासरत है। इन प्रयासों को आप और ज़्यादा आगे बढ़ा सकते हैं ताकि ये सफलता की बूंदी बुलंदियों पर पहुंच सके। तो ऐसे में सभी किसान साथी, कोल्ड स्टोरेज मालिक, आड़ती भाई, व्यापारी भाई सभी जो है वीडियो को एक दूसरे के साथ परस्पर व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में शेयर किया करें, जिससे आने वाले समय में आप सभी को आलू के अच्छे भाव भी प्राप्त हो सकें। और हमारा एक प्रयास रहेगा कि कोई भी व्यक्ति आलू की चेन से जुड़ा हुआ इस वर्ष जो है निराश ना हो, सभी को आलू के अच्छे भाव मिले। इन्हीं सब शुभकामनाओं के साथ किसान साथियों शुरू करते हैं आज की धमाकेदार रहने वाली वीडियो। लेकिन उससे पहले यदि आप लोगों ने अभी तक अपना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में ही बेल आइकन है इसे ऑल पर हिट कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, जब भी हमारे द्वारा यूट्यूब पर देश भर में चल रही गतिविधियों के बारे में वीडियो के माध्यम से अपडेट किया जाएगा तो यूट्यूब सीधा नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचेगा, जिससे कभी भी आप जो है आवश्यक सूचनाओं से वंचित नहीं हो पाएंगे। आपको परस्पर सूचनाएं मिलती रहेंगी और जिससे आने वाले दिनों में आलू में जो गतिविधियां बन पाएंगी, जो आलू तेज होगा, उसकी सारी जानकारियां आप लोगों को अपने भाई के माध्यम से मिलती रहेंगी। तो किसान साथियों, सबसे पहले हम एक बड़ी खबर से शुरुआत करेंगे जो कि कुछ कष्टदायी भी है और कुछ जो है आप लोगों के हितार्थ भी है, क्योंकि कहा जाता है कि जिस जिस वर्ष जो है कोल्ड स्टोरेज में कोई अप्रिय घटना होती है उस वर्ष वर्ष जो है आलू काफ़ी तेज़ बिकता है। हालांकि मैं इससे इत्तेफाक नहीं रखता हूँ, कोई लोगों के विभिन्न मत होते हैं, लेकिन मैं यहाँ इस मत को स्वीकार नहीं करता हूँ। यहाँ पर आज एक बड़ी दुर्घटना जो है, मदर जो अमोनिया सिलेंडर होता है, यानी कि जो छोटे सिलेंडरों से बड़े सिलेंडर में जो है अमोनिया का पलटा जाता है, यानी रिफिलिंग की जाती है, उसमें आज बड़ा धमाका हुआ है। धमाके में बड़े नुकसान की आशंका भी व्यक्त की गई है और जो है वहाँ पर अफरा तफरी भी मची हुई है। आप पूछेंगे सोनू भाई कौन से उसकी बता रहे हो? मैं बता रहा हूँ आप लोगों को पश्चिम बंगाल के पूर्व बर्धमान जिले की तहसील तारकेश्वर में स्थित एक कोल्ड स्टोरेज में, जहां पर देर शाम एक अमोनिया गैस रिफिलिंग के दौरान तेज़ धमाके के साथ मदर जो अमोनिया गैस का सिलेंडर होता है वो जो है फट गया। इससे वहां पर जो है काफ़ी अफरा तफरी मच गई, जिससे जिसे जहां जगह मिली वो वहां दुबक गया। लेकिन अमोनिया गैस के तीव्र तीव्र प्रभाव से कई जो ऑपरेटर समेत कई लोगों के बेहोश होने की भी सूचना है। और ऐसे में यहाँ पर जो स्थितियाँ पनपी हैं उससे जहाँ किसानों का आलू जो रखा हुआ है वो किसान भी काफ़ी तादाद में और व्यापारी जिनका आलू उस कोल्ड स्टोर में रखा था वहाँ पर हुजूम उमड़ पड़ा।
गतिविधियाँ ज़्यादा बढ़ी तो जो है जो फायर ब्रिगेड है वो भी मौके पर बुलानी पड़ी। हालाँकि स्थिति नियंत्रण आने में लगभग दो से चार घंटे का समय लगा, लेकिन स्थितियाँ पर काबू पा लिया गया। लेकिन जो नुकसान कोल्ड स्टोरेज स्वामी को हुआ है उसकी भरपाई भी किसी के नहीं की जा सकती है। ये कोल्ड स्टोरेज मालिक पर व्यवसायियों का भी दबाव था, साथ में किसानों का भी दबाव था, क्योंकि उसमें जो है पैकेटों की संख्या हालाँकि कम थी, लेकिन फिर भी 40-50 हज़ार पैकेट होना एक बहुत बड़ी उपलब्धि कोल्ड स्टोरेज के उसमें हो जाती है, अगर वो डेढ़ लाख का कैपेसिटी का कोल्ड स्टोरेज हो तो, यानी 50 परसेंट आलू तो उस कोल्ड स्टोरेज में था ही था। तो ऐसे में सभी की साँसें अटक गई थी जब जो है मदर और जो अमोनिया गैस सिलेंडर है वो पूरी तरह तेज धमाके के साथ फट गया, मशीन जहाँ की तहाँ रुक गई। और ऐसे में कोल्ड स्टोरेज में रखे आलू को मतलब जो नुकसान की संभावना प्रबल हो गई है। हालाँकि समय रहते ऑपरेटर सहित कई लोगों को नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती करा दिया गया था, लेकिन जिस तरीके से अमोनिया गैस के सिलेंडर लगातार फट रहे हैं, अभी जो है दो तीन दो दिन पहले ही पंजाब के आप यहाँ पर एक चैम्बर रहा था और आप जो है बंगाल से भी ऐसी अप्रिय घटना की सूचना मिली है। ये काफ़ी कष्टदायी भी है। यहाँ पर कुछ लोग इसे जो है आलू में तेज़ी के रूप में देकर जोड़ भी रहे हैं। आ, सबका अपना अपना वक्तव्य होता है, इसमें हम कुछ नहीं करेंगे, लेकिन नुकसान कोल्ड मालिक का बड़े स्तर पर हुआ है। ये तो अगर अमोनिया सिलेंडर पड़ता है तो कम से कम बीस लाख की चोट कोल्ड मालिक को लगती है। ये एक वो मोटा मोटा अनुमान है। और जो छोटी मोटी जो कमियां हुई होंगी उसमें तो तमाम कितने रुपए लगेंगे ये तो कोल्ड मालिक ही जानते हैं। किसान साथियों, अब बात करेंगे हम जो है इस समय पर मौजूदा चल रही परिस्थितियों और गतिविधियों के बारे में। तो अभी हम शुरुआत करेंगे अपने बंगाल से, क्योंकि अप्रिय घटना भी बंगाल में हुई है और इसका जो इम्पैक्ट है वो जो है आलू के रेटों पर भी आने वाले दिनों में देखने को आप लोगों को मिलेगा। और कुछ लोग बंगाल के लोगों को बहुत ज़्यादा, यानी किसानों को और व्यवसायी ही व्यवसायी के आ, मतलब माल का दुश्मन बना हुआ है, यानी कि बड़ी मछली छोटी मछली को खाने के लिए फिराक में बंगाल में बिल्कुल तैयार है। और ऐसे में वो वो सारे हथकंडे अपना रहे हैं जो कि नहीं अपनाने चाहिए। अब बेचारा छोटा व्यवसायी वो दो तीन लाख रुपए लगा के आलू में कुछ कमाना चाहते हैं, उसे भी ये बड़े बड़े जो मगरमच्छ बैठे हैं वो उसे पनपने नहीं दे रहे हैं। हालत यह है कि उसके घर तक बिकने की नौबत है, लेकिन ये लोग अपने निजी स्वार्थ के लिए उनको भी, कोल्ड मालिकों को भी धकेल रहे हैं, साथ में छोटे व्यवसायी को धकेल रहे हैं। अब ऐसे में एक उम्मीद की किरण जो है अब स्पष्ट तौर पर दिखाई देने लगी है। लोगों देखिए, मैं आप लोगों को सीधा सीधा बता देता हूँ, पश्चिम बंगाल के नाम पर कुछ लोग, जैसे कि बल मैंने एक पहले बात बता दिया ना कि बड़ी मछली छोटी मछली कहते हैं, ये बड़े बड़े मगरमच्छ अपने स्वार्थ के लिए एक फर्जी रिपोर्ट बना रहे हैं, जो कि आने वाले एक दो दिन में जो है आप व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में देखिएगा, जिसमें जो है ये दस करोड़ या ग्यारह करोड़ पैकेट का दावा करेंगे, लेकिन इतना नहीं है, क्योंकि जो निचले स्तर पर जो सच्चाई है वो आप सभी के सामने आ चुकी है। क्योंकि ये अपने निजी फ़ायदे के लिए, क्योंकि ये सरकार से भी बेनिफिट लेते हैं।
और किसानों से भी बेनिफिट प्राप्त करते हैं, बीज पर भी बेनिफिट प्राप्त करते हैं, यानी चारों तरफ से बेनिफिट्स इन मगरमच्छों का होता है। ऐसे में इसमें इनके चक्रव्यूह में जो फंसता है वो कोल्ड मालिक फंसते हैं, वो जो है छोटे व्यवसायी फंसते हैं और सर्वाधिक जो फंसता है वो किसान फंसता है। हालांकि अब देखिए, मैं आप लोगों को बता दूं, बंगाल के किसान साथियों, सभी को आने वाले चार से छः दिन के दौरान तेज़ी के शुभ संकेत भी प्राप्त हो रहे हैं और ये तेज़ी इन मगरमच्छों के मुंह पर करारा तमाचा होगी और जो है इन्हें दोबारा से समुद्र में धकेल देगी, क्योंकि ये जो है इस काबिल नहीं है कि इनसे आलू जो है व्यवसाय किया जाए। हालांकि जो बड़े बड़े मगरमच्छ हैं, इनमें भी कुछ ऐसे हैं जो कोल्ड स्टोरेज और किसानों के हित में लगातार सोच रहे हैं, वो लगातार कह रहे हैं कि आलू में तेज़ी आएगी, चार से दिन छः दिन जो है किसानों को वेट करना चाहिए, क्योंकि इस समय पर आलू जो है वर्षा प्रभावित वाला जो है मंडियों में जा रहा है और ऐसे में उसकी गुणवत्ता खराब है और गुणवत्ता खराब होने की वजह से कोई भी बड़ा व्यवसायी हो या छोटा व्यवसायी या कोल्ड मालिक, कोई भी जो है आलू खरीद में दिलचस्पी नहीं दिखा रहे हैं। ऐसे में अब चार से छः दिन में ये आलू आलू जो है ख़त्म हो जाएगा, लोकल की मंडी में चला जाएगा या कहीं भी जाए। लेकिन जो जैसे उत्तर प्रदेश में हो रहा है वही जो है अब बंगाल में होने वाला है। बंगाल में जो जो है कोल्ड स्टोरेज से निकासी भी जो पहले मई में होती थी, अब वो जो है एक या दो अप्रैल से शुरू हो जाएगी और जो बड़े स्तर पर जो शुरुआत होगी वो दस अप्रैल से शुरू हो जाएगी। तो कुल मिला के बंगाल में जो असीम संभावनाओं के द्वार खुले हैं वो मैंने आप लोगों को बता रखा है। आप सिर्फ प्रतीक्षा कीजिए, ये रेट जो बंगाल में नीचे कर रखे हैं ये सिर्फ उसकी वजह से है जो आलू की क्वालिटी खराब हुई है। इसमें व्यवसायी समिति चाह कर भी कुछ नहीं कर सकती है। वो चाहते हैं तो तेज़ भी खरीद सकते हैं, वो चाहेंगे तो नीचे भी खरीद सकते हैं। फिलहाल आलू जो है क्वालिटी पर बंगाल में खरीदा जा रहा है। अब ऐसे में जब ये कोल्ड से निकासी होगी, देखिए पश्चिम बंगाल में ना अब इस बार डंप लगे हैं और ना ही बम्पर पैदावार है, ये बिल्कुल स्पष्ट तौर पर हो चुका है। आठ से नौ करोड़ पैकेट या इससे नीचे ही रहेंगे, ऊपर नहीं जाएंगे। अगर बंगाल व्यवसायी समिति अगर कोई भी रिपोर्ट डाल रही है वो सिर्फ मनगढ़ंत और अपने निजी फ़ायदे के लिए डाल रही है। और उसमें भी मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, उसमें भी बंगाल व्यवसायी समिति के प्रेसिडेंट हों या वाइस प्रेसिडेंट या जो है कैशियर हों, वो इस रिपोर्ट को इत्तेफाक नहीं रखते हैं, लेकिन मजबूरी होती है कुछ लोगों के दबाव में वो उस पर साइन मार देते हैं। हालांकि प्रेसिडेंट हों या वाइस प्रेसिडेंट या कैशियर, ये सब जो हैं किसान हितैषी है, मैंने ये बंगाल के उसमें देखा है। तो ऐसे में कुछ लोगों के निजी स्वार्थ के कारण ये लोग जो हैं प्रेशर प्रेशर में आ जाते हैं तो साइन मार देते हैं, लेकिन इनके एक साइन की वजह से जो है पूरे देश में एक हलचल का माहौल पैदा हो जाता है। और ये हलचल का माहौल जो है, यदि ये सोच विचार के साइन करें कि इतना नहीं है इतना ही होगा जो रिपोर्ट एक्चुअली है, तो निश्चित तौर पर सभी को फायदा होगा। लेकिन मैं दावे के साथ कह सकता हूँ जो व्यवसायी समिति के प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट है वो किसानों के हित में लगातार काम कर रहे हैं और अनुमानित तो जो है उनका साफ भी यही कहना है, और अनऑफिशियली बता रहा हूँ भाई, जो बातचीत के दौरान होता है, ये नहीं है कि वो लोग लिखित में दें, उनका भी यही मानना है कि आठ करोड़ के आसपास पैकेट हो सकता है, ऊपर भी हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नौ से ऊपर नहीं है, यानी नीचे ही है। तो कुल मिला के आप समझ लीजिए कि वो जो है अनाधिकृत रूप से इस बात को स्वीकार तो कर रहे हैं। तो ऐसे में आने वाले दिनों में कोल्ड स्टोरेज से भी निकासी बहुत जल्दी बंगाल से होने वाली है, क्योंकि वहाँ डंप भी नहीं है। लास्ट ईयर यानी 2023 में वहाँ पर डंप थे। तो ऐसे में बिहार की डिमांड है या नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स या आसाम है, अरुणाचल प्रदेश है, मिजोरम है, त्रिपुरा है और भी नागालैंड वगैरह हैं, वहाँ पर भी आलू जा रहा है, जाएगा, वहाँ पर डिमांड बहुत ज़्यादा है। और जो है इधर जो है बिहार है, इधर आपका झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, और यहाँ पर भी बंगाल के आलू की विशेष डिमांड जो है देखी जा रही है। तो ऐसे में इस इन मौके को बनाने के लिए कुछ लोग जो हैं फर्जी रिपोर्ट भी डालेंगे और जो है किसानों से सस्ता आलू खरीदने के लिए और उसे महंगे दामों पर बेचने के लिए ये भी करेंगे। लेकिन जब मार्केट की जो डिमांड आएगी ना, उसे ये भी नहीं रोक पाएंगे। तो ऐसे में इस वर्ष जो है सभी को फ़ायदा होने वाला है। यहाँ पर बंगाल व्यवसाय समिति कुछ ज़्यादा फ़ायदा कर लेगी, लेकिन फ़ायदा सबको होना है। अगर मेरी बात इत्तेफाक रखते हो तो समर्थन जरूर कीजिएगा। बस आप लोग वेट कीजिए, मैं किसी का बुरा नहीं चाहता हूँ, मैं किसी का वो भी नहीं चाहता हूँ। सबका जब आप ज़्यादा मात्रा में आलू रिलीज़ होगा कोल्ड स्टोरेज से, तो किसानों को भी अच्छे दाम मिलेंगे। जब किसानों को मिलेंगे तो जो सप्लायर है उनको भी मिलेंगे, और कुछ जो कहते हैं ना मंदड़िया, उनके भी मुंह मीठे हो जाएंगे। देखिए कोई दुश्मन नहीं है मंदड़िया, वो जो है सस्ती दरों पर खरीद के महंगे बेचना चाहते हैं। हो सकता है उनकी कोई मजबूरी रही हो कि उन पर कोई लेनदारी या देनदारी का मामला चल रहा हो, तो हो सकता है वो इससे जो है तेज़ी में कुछ आ, मतलब अर्न कर लेंगे, तो जहाँ पर किसी का कर्जा चल चल रहा है उसको वो चुकता कर देंगे। देखिए मैं मना नहीं कर रहा हूँ, ऐसे भी लोग होते हैं जो अपने कर्जा चुकाने के लिए जो है सस्ती दरों पर खरीद के महंगी दरों पर बेच के वो कुछ अंश अपने पास रख के और जो उनके पास में कर्जा है वो उसे चुकाना चाहते हैं। ये भी उनकी एक अच्छी पहल है, मैं इसमें मना नहीं करूँगा। मंदड़ियों का भी मुंह मीठा होना चाहिए ताकि उनको ये पता लगना लगे कि हाँ भाई किसानों का दर्द क्या होता है। जब वो इस रेट पर ख़रीदेंगे तो निश्चित तौर पर किसानों को भी आलू के रेट मिलेंगे। अब किसान साथी बंगाल के बाद में बात करेंगे हम अपने उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में इस समय पर हालत किसानों की और कोल्ड मालिकों की बहुत अंदर से एकदम पाँच पाँच लीटर खून डेली बढ़ रहा है। और इस डेली बढ़ने का कारण है कि डिमांड साउथ में, क्योंकि साउथ में ज़्यादातर फसलें जो आती हैं, जो अन्नामलाई की पहाड़ी हो या रत्नागिरी की पहाड़ी हो या कोई भी पहाड़ी हो जो तमिलनाडु में है, वहाँ पर आलू जो है जैसे कि ऊटी है, ऊटी डिस्ट्रिक्ट में लगता है, डिम्बिम डिस्ट्रिक्ट में लगता है और कोलार डिस्ट्रिक्ट में लगता है आलू जो है, तो वो फसलें बेहद कमज़ोर थीं और बेहद कमज़ोर होने के बाद में अब वो जो है पूरी तरीके से समाप्त हो चुकी हैं। थोड़ा बहुत रह गया वो चलता रहता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ऐसे में अब वहाँ के आलू, वहाँ के यानी तमिलनाडु हो, कर्नाटका हो, केरला हो, इन और या आंध्र प्रदेश या आपका तेलंगाना, इन स्टेट्स की जो निर्भरता जो है उत्तर प्रदेश पर ही आकर टिक गई है। क्योंकि बंगाल में अभी कोल्ड स्टोरेज से रिलीजिंग जो है व्यवसायी समिति नहीं कर रहे हैं। अगर बंगाल से व्यवसायी समिति कोल्ड से ओपन करके रिलीजिंग कर दे तो थोड़ा जो है डिमांड वहाँ के भी आलू में तेज़ी बन जाएगी बंगाल के में। तो ये उनका अपना मैटर है बंगाल का, वो कब अपने कोल्ड स्टोरेज ले लेंगे ये उनके ऊपर निर्भर करता है। लेकिन उत्तर प्रदेश पर सभी की निगाहें टिकी होती हैं। उत्तर प्रदेश में हमने तो आपको दावे के साथ कहा था कि उत्तर प्रदेश जो है पैंसठ से सत्तर परसेंट के बीच में होगा, कोई कितना भी जोर लगा ले, कितना भी फर्जी रिपोर्ट डाले, लेकिन जो आंकड़े होते हैं, जो कोल्ड स्टोरेज मालिक बताते हैं, अब अपने अपने आप को ना तोते की तरह रटने लग गए। देखा आप मेरी वीडियो में सब में देख रहे हैं कोल्ड मालिक क्या कह रहे हैं, खाली रह गए, खाली रह गए। और सभी अब एक सुर में बात करने लगे, बारह सौ से पंद्रह सौ आलू, यानी कि बारह सौ का रेट चल रहा है, पंद्रह सौ सोलह सौ भी बिकेगा आलू जो है। और किसानों के लिए आपको लिए सलाह भी दे रहे हैं कि आप जो हैं अपनी आवश्यकता के अनुसार निकासी भी करें। तो इससे आप एक बात मान लीजिए, ये ये लोग जो हैं जिन्हें हम मंदड़िया की संज्ञा लेते हैं, यानी कि सस्ती दरों पर आलू खरीद के महँगी दरों पर बेचना चाहते हैं, हालाँकि उनका कोई मजबूरी रही होगी, वो जो मैं आपको बता चुका हूँ कि किसी की लेनदारी या देनदारी रही होगी तो उसे चुकता करने के लिए वो जो है सस्ती दरों पर आलू खरीद के महँगी दरों पर बेच के कुछ मुनाफा कमा रहे हों, उसमें अपना परिवार भी चलाएँ और जो है उनका भी कर्जा चुकता करें। कोल्ड मालिकों का भी व्यापारियों पर कर्जा होता है, तो ऐसे में वो भी इस पहल उनकी सार्थक है। हालाँकि सबके अपने अपने वक्तव्य है और इससे अब जो है वो लोग जो यानी कि हम किसी का अब टारगेट नहीं करेंगे। देखिए सबको अपने अपने कमाई से मतलब है और किसानों को अगर आलू के अच्छे रेट मिल रहे हैं तो हम भी यही चाहते हैं कि किसानों को आलू के अच्छे रेट मिल रहे हैं तो किसानों को आलू निकालना भी चाहिए, क्योंकि इसमें कोई दो राय नहीं है कि देखिए आलू सब्जी है, ये कोई स्वर्ण आभूषण नहीं है। यदि आज आप, आपके आलू के पंद्रह सौ रुपये प्रति कट्टा के दाम मिल रहे हैं तो अपनी आवश्यकता के अनुसार कुछ अंश निकालने का भी प्रयास कीजिएगा। और निश्चित तौर पर यदि आप इस प्रयास को करेंगे कि कुछ अंश निकालेंगे तो आलू दो हज़ार रुपये प्रति कट्टा भी बिकेगा। और मैं ये तो आप सुन, सोनू चौधरी के साथ हैं तो आप खुल्लम खुल्ला सोनू चौधरी तो कह रहा है आलू तो सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा बिकेगा, लेकिन आप लोग ये ध्यान रखिए कि सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा बिक रहा है ना, तो थोड़ा बहुत, मैं ये नहीं कह रहा हूँ सबरा निकाल दीजिए, थोड़ा बहुत निकालिएगा, लास्ट में आपको पूरा मजा आएगा। क्योंकि सोनू चौधरी आप लोगों से क्या कहता है, होली हज़ार पार और दिवाली दो हज़ार पार। तो दो हज़ार बीस में जो रिकॉर्ड आलू का बना था उसे तोड़ने के लिए दो हज़ार चौबीस परस्पर तैयार है। और ऐसे में आज मैं आप लोगों को एक गाइडेंस जरूर दूँगा, मानना या नहीं मानना आप लोगों के ऊपर निर्भर करता है। अप्रैल माह में आप निकासी मत कीजिएगा, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। मेरा सुझाव ये है कि अगर अप्रैल माह में आप निकासी नहीं करेंगे तो आलू जो है फ्रिज हो जाएगा, यानी ठंडा हो जाएगा, अच्छी क्वालिटी का बन जाएगा। अब वो जो मंडी को जाएगा तो उसमें आपकी सूख बच जाएगी, वो उसी रेट में अच्छे क्वालिटी का ठंडा होके जाएगा, तो वो वहाँ पहुँचते पहुँचते जैसा आपने आलू में खुदा है वो मिल जाएगा आपको, तो आलू के अच्छे रेट भी मिल जाएँगे। अभी टेम्परेचर किसी का बहुत कोल्ड स्टोर का नहीं बना है, और ऐसे में अगर आप जो है अभी जो है अप्रैल में निकासी कहते हैं कि भाई मुझे बेचना है तो बे-, बेच सकते हैं, लेकिन अगर आप एक पंद्रह बीस दिन इंतज़ार करेंगे तो हो सकता है आपको आलू के पंद्रह सौ रुपये प्रति कट्टा के रेट भी मिल जाए। माता रानी की कृपा बनी रही तो जल्द ही आप देखेंगे कि सोनू चौधरी की जो बात है ना, वो आपको पत्थर की लकीर धरातल पर मिलेगी, मिलेगी पंद्रह सौ रुपये प्रति कट्टा की। तो ऐसे में चैत्री नवरात्र भी आठ अप्रैल से शुरू हो रहे हैं, तो निश्चित तौर पर आलू एक नई दिशा, एक नया आयाम छुएगा। अब किसान साथियों, मैं यहाँ आपको एक और बात बड़ी खबर बता दूँ, यहाँ उत्तर प्रदेश में व्यापारी एसोसिएशन द्वारा एक बहुत ही घृणित और निंदनीय काम किया जा रहा है। वो निंदनीय काम क्या है कि व्यापारियों ने अपना यूनियन बना लिया है और ये दावा किया, मतलब बैठकों का दौर जारी है और कहा जा रहा है कि हम जो है बोली के माध्यम से आलू नहीं खरीदेंगे, हम जो है सीधा सीधा आलू खरीदेंगे। तो निश्चित तौर पर किसान साथियों आप मान लीजिएगा इन लोगों का फंडा क्या है, इन लोगों का फंडा क्या है कि हम जो है बोली से आलू नहीं खरीदेंगे तो किसान जो है हमको जो है औने पौने दामों पर आलू दे देगा, और या हम जो हैं जो क्योंकि इस साल जो है बड़े स्तर पर व्यापारियों ने और भरसारियों ने आलू का स्टॉक किया है, तो ऐसे में यदि हम बोली पर बोली नहीं लगाएंगे या आलू वो नहीं करेंगे तो किसान देगा नहीं, और जब किसान नहीं देगा तो हम अपने आलू को निकाल देंगे। अब जब निकाल देंगे तो हम उसके अच्छे दाम बना लेंगे। लेकिन यहाँ ये व्यापारी लोग जो हैं एक बात भूल गए, जब तुम अपना आलू निकाल दोगे तो व्यापार किस पे करोगे, आलू की तो शॉर्टेज पहले से ही है, तो ऐसे में फिर तो किसान की ही बल्ले बल्ले होने वाली है। तो ये जो काम किया, ये जो बैठकों का दौर जो व्यापारियों और आड़तियों का जारी है ना, ये बहुत ही घृणित काम है। हमेशा आलू जो है बोली के माध्यम से ही बिकना चाहिए, चाहे किसान का आलू जो है चौदह सौ रुपये प्रति कट्टा बिके बोली पे, चाहे वो बिके अट्ठारह सौ रुपये प्रति कट्टा। आपको अपने व्यापार से मतलब है, और व्यापार में सिर्फ ऑक्शन ही यानी कि बोली के माध्यम से वही एक किसान के हित में काम होता है। बाकी आज अगर आपकी स्थितियाँ सभी मंडियों की पता है, कोई मंडी जो है आने वाले पाँच महीने तक गिरने वाली नहीं है, और एक मोटे-मोटे तौर पर आलू जो है पैंतालीस से पचास रुपये किलो बिकने की थोक में पूरी पूरी संभावना हमको यहाँ स्पष्ट नजर आ रही है। और हम ये कह पाने की स्थिति में भी हैं कि आलू किसान साथियों सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा पार भी करेगा, किसी का बाप नहीं रोक सकता है। और जो मंदड़ियाँ हैं वो जोर लगा रहे हैं पूरी तरीके से। अब तो हालत ये हो गई है कोई हमें ग्यारह सौ रुपये प्रति कट्टा में भी आलू दे दे। देख रहे हैं आप लोग जो है इस बात के प्रमाण है कि अब तो जो मंदे में बैठे हुए थे वो लोग भी कहने लगे कि कोई जो है हमें ग्यारह सौ रुपये प्रति कट्टा में भी आलू दे दे, तो जिससे हम जो है आलू का व्यापार कर लें। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को विशेष सावधानी और सचेत रहने की आवश्यकता है। हालांकि हज़ार बारह सौ रुपये के रेट जो हैं कम नहीं होते हैं। मंदी के दौर में सभी ने देखा है कि आलू जो है तीन सौ, चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये कट्टे बिके थे। आज जो है आपके भाई की बदौलत या अन्य यूट्यूबरों की बदौलत जो है आलू जो है बारह सौ रुपये प्रति कट्टे का आंकड़ा जो है पार कर गया है। और सैंतीस सत्तानवे वी वी I P वाला जो डिमांडेबल आलू है, जो डिमांड पर भेजा जा रहा है, वो तेरह सौ पचास रुपये प्रति पचास के जी यानी बावन तीन सौ की तौल है आगरा में, तो पचास तो मान ही लेते हैं। तो ऐसे में वी वी I P आलू की तो तेरह सौ पचास रुपये तक पहुंच गया है। अब स्थितियां ये हैं कि अब जो है कैसे भी आलू आप लोगों से लिया जाए, इस वजह से कुछ लोग जो हैं वे अपना उल्लू सीधा करने के लिए आपको व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में जोड़ लेते हैं, फिर उसमें जो है अनगलन टिप्पणियां करते हैं, बोलते हैं कि आलू जो है सोमवार से ये होगा, आलू में सबके मुँह पे मतलब टॉयलेट निकलने वाला है, या ये होने वाला है, ये होने वाला है, यानी कि एक घबराहट का माहौल पैदा करके उस आलू को जो आज का बाज़ार बारह सौ या तेरह सौ का चल रहा है उस रेट में आलू लेना चाहते हैं, क्योंकि इन्हें साफ दिखाई दे रहा है कि साउथ की डिमांड पूरी करने में उत्तर प्रदेश ही नहीं बंगाल के भी पसीने छूटने वाले हैं। इतना डिमांड पूरे देश में बढ़ने वाली है। और गुजरात में तो राशन कम है, तो उसमें गुजरात में जब राशन यहाँ पर पंद्रह बीस दिन में राशन का आलू यहाँ पर ख़त्म होगा तो उत्तर प्रदेश से ही इधर जो है महाराष्ट्र और गुजरात के लिए जाएगा। तो कुल मिला के द्वार बहुत ज़्यादा खुले हुए हैं और इधर मध्य प्रदेश में भी छक्के छूटे हुए हैं लोडरों के। तो ऐसे में आप सब समझिए कि क्या हालत इस आने वाले बीस दिन के दौरान होने वाली है। देखिए, मैं संभावना व्यक्त कर रहा हूँ, मैं कोई ज्योतिषी नहीं हूँ, लेकिन मैं यहाँ एक बात स्पष्ट तौर पर कह देता हूँ, यदि आप मेरे साथ जुड़े हुए हैं, यानी सोनू चौधरी के साथ जुड़े हुए हैं, तो किसी का बाप नहीं रोक सकता सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा बिकने से, चाहे वो मंदड़िया हो चाहे वो तेजड़िया हो, कोई भी सही, सबको आलू के इस बार अच्छे रेट मिल के रहेंगे, मिल के रहेंगे। लेकिन ये तभी संभव होगा जब आप लोग परस्पर वीडियो को एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे। और मैं तो हर किसी को यही वो करूँगा कि यदि आपके सोलह सौ या पंद्रह सौ के दाम लगें, अपना कुछ सम पार्ट्स, मैं ये नहीं कह रहा हूँ सारा आलू निकाल दीजिएगा, सारा आलू नहीं निकालना है, कुछ पार्ट निकालना है और सारा आलू पे तो भैया पूरा खेला होना है। और ये खेला ऐसा होगा कि जो लोग कह रहे हैं ना कि टॉयलेट निकल जाएगा या ये हो जाएगा वो निकल जाएगा, तो ऐसे लोगों का ही हमें टॉयलेट निकालना है, बाकी सबको आलू के अच्छे रेट मिलेंगे। अब यहाँ पर किसान साथियों आप बात करेंगे, हम जो है अपना ये जूट वाले आलू का था सैंतीस सतानवे का, और जो है पुखराज और ख्याति का। इधर जो है के मोहन आलू की विशेष डिमांड देखी जा रही है। हर मंडी में के मोहन आलू की धूम मची हुई है। के मोहन आलू के रेट जो है बारह सौ रुपये प्रति कट्टा के व्यापारियों को खुले तौर पर वापस मिल रहे हैं। किसी किसी मंडी से तो तेरह सौ, चौदह सौ रुपये प्रति कट्टा के दाम वापस आ रहे हैं। लेकिन फिलहाल फौरी तौर पर कुछ कोल्ड मालिक और व्यापारी नहीं चाहते कि किसान को ये रेट दिया जाए, क्योंकि उन सबको ये लगता है कि किसान को अगर ये तेरह सौ का रेट जो है हमने के मोहन का दे दिया हाइब्रिड आलू का, तो किसान जो है पूरी तरीके से अपने घर बैठ जाएंगे और फिर कोल्ड की निकासी ठप कर देंगे और जो है फिर वो दो हज़ार रुपये के कट्टे के सपने देखेंगे और फिर हालत ये हो जाएगी कि जो है लास्ट में जाके सब एक साथ आलू होगा तो फिर जो मंडियाँ टूटेंगी। देखिए, ये उनका अपना वक्तव्य है, लेकिन मैं इस वक्तव्य से कोई भी वो नहीं करता हूँ, क्योंकि अगर आलू किसान का दो हज़ार रुपये प्रति कट्टा बिकेगा, बिकना है तो उसमें हमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि किसान जो है तीन चार सालों से घाटा उठा रहा है। और इस साल किसानों को यदि दो हज़ार रुपये प्रति कट्टा या चौबीस सौ रुपये प्रति कट्टा या सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा जो है आलू के दाम मिल जाएँ, तो इसमें आप कोल्ड मालिकों का क्या है, आप सिर्फ अपने भाड़े से मतलब रखिए। यदि आपने लोन दिया है तो आप उससे मतलब रखिए कि भाई आपका लोन का टाइम समय पूरा हो गया, आप जो है आप अपना हमें लोन का भरपाई कीजिए या जो है आप हमें वो दीजिए। तो ये तो एक नियम अनुसार बात होती है, लेकिन इस तरीके से किसानों को डराना, धमकाना, उन्हें दबाव में लेना कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, पिछले सालों में जो हुआ वो हुआ, लेकिन 2023, 2021, 2022 या कोई भी साल जो पिछली जा चुके हैं 2024 में वो कुछ भी दोहराने वाली नहीं है। ये निश्चित तौर पर आप कोल्ड मालिक कान खोल कर सुन लो, क्योंकि मैं जो कह रहा हूँ वो आपको दावे के साथ कह रहा हूँ, पत्थर की लकीर मिलेगी। विगत कोई भी साल जो है 2024 में दोहराने वाली नहीं है। और ये जो आप लोगों ने मानसिकता बना रखी है, इसको भी फौरी तौर पर चेंज कर दीजिए तत्काल प्रभाव से। इसमें ही सबका भला होने वाला है। इस तरीके से आप किसानों के अंदर दबाव नहीं बना सकते। आप किसानों को सिर्फ उन्हें गाइडेंस दे सकते हैं, सिर्फ उनका आलू अच्छे रेटों पर बिकवा सकते हैं, जिससे आपका कोल्ड स्टोरेज का इस साल जो है इस अच्छा नाम हो तो आगे अगले वर्षों में किसान ज़्यादा से ज़्यादा आपके कोल्ड स्टोरेज में आए। ये तो हम कहे मानेंगे, लेकिन इस तरीके का कि भाई निकालो या पिछली दो ऐसा हो जाएगा ऐसा हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। आलू में असीम संभावना है साउथ की डिमांड पूरी करने में, सभी के पसीना छूट रहे हैं और आपकी धड़कनें इस वजह से तेज़ हैं क्योंकि आप जो है सस्ती दरों पर भी, क्योंकि कुछ कोल्ड मालिक ऐसे हैं जो कि इस बार जो है आलू नहीं खरीद पाए। अब वो क्या है कि कोई ग्यारह सौ में ही दे दे, कोई बारह सौ रुपये में कट्टा में ही दे दे, तो ऐसे में बहुत कोल्ड मालिक हैं जो मतलब ख़रीदना चाहते हैं इस रेट पे भी, बारह सौ पे भी, क्योंकि उन्हें पता है कि आलू जो है कुछ दिनों बाद चौबीस सौ का आंकड़ा भी पार कर जाएगा, संभवतः जून जुलाई में। तो ऐसे में काफ़ी डेस्टिनेशन है। और अभी एक बात बता दूं, बांग्लादेश के लिए इकतीस मार्च तक था, अब उसे बढ़ाकर तीस जून कर दिया है मौसमिक परिस्थितियों के कारण। बांग्लादेश आलू अब 30 जून 2024 तक जाएगा, तो बंगाल में भी अब तेज़ी आने वाली है। इधर जो है गुजरात से भी बड़े स्तर पर अब जो है लगभग 5 अप्रैल को दो शिप यानी कि एक एक हज़ार टन आलू के जो है मध्य एशिया के देशों को आलू जो है निर्यात होने वाला है। और इसके लिए बाकायदा वहाँ पर एक रैली होगी जिसे चुनावी रैली कह सकते हैं, लेकिन वहाँ पर प्रधानमंत्री इसको सीधा सीधा खोल देंगे द्वार द्वार। तो प्रदेश सरकारें हों या केंद्र सरकारें हों, वो आप आलू किसानों का हित सोच रही हैं, और इधर आपका भाई हित सोच रहा है, इधर कुछ चुनिंदा कोल्ड स्टोरेज मालिक सोच रहे हैं, कुछ व्यापारी सोच रहे हैं, कुछ बंगाल के व्यवसायी समिति वाले सोच रहे हैं, जिनमें प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट और कैशियर। तो बहुत अच्छा मुझे लग रहा है कि आज जब मेरी बंगाल के और उत्तर प्रदेश के या पंजाब के, गुजरात के इनका कोल्ड स्टोरेज एसोसिएशन के अध्यक्ष और व्यवसायी समिति के यानी कारोबारियों के अध्यक्षों से हमारी बातचीत हुई, तो एक निष्कर्ष ये निकला हाँ इस बार आलू की कमी है और आलू के रेटों में आने वाले दिनों में तेज़ी की पूरी पूरी संभावना है। इसे किस तरीके से हमें बनाना है, इस दिशा में हम जो है काम कर रहे हैं, जिससे क्या है कि हमें भी कुछ कमाने का मौका मिले, कोल्ड मालिकों को भी कमाने का मौका मिले और उससे ज़्यादा किसानों को कमाने का मौका मिले, जिससे सभी वर्ग जो हैं काफ़ी खुश रहें। तो ये बहुत अच्छी सार्थक पहल इन लोगों के द्वारा आज कॉल के माध्यम से देखने को मिली है। अब किसान साथियों, ये आप लोगों के ऊपर निर्भर करता है, चौबीस सौ के रेट लेने हैं तो जो है सभी एक साथ मिलकर काम कीजिए, किसी के ऊपर टीका टिप्पणी मत कीजिए, क्योंकि ये साल है गोल्डन ईयर और इस साल को गोल्डन की तरह बनाइए, स्वर्ण की तरह चमकाइए, जिससे आप सभी को आलू के इस बार अच्छे रेट मिले। और इस अच्छे रेट मिले तो भैया अपने सोनू चौधरी को मत भूलिएगा, सोनू चौधरी के साथ परस्पर ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ते जाइएगा। सभी को आलू के अच्छे रेट जो है मिलेंगे। और मैं तो शुरुआत से ही बोल रहा हूँ, आलू सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा के पार बिकेगा। अब कोल्ड मालिक भी इसमें आ गए हैं, बंगाल के व्यवसायी समिति भी इसमें आ गए हैं, गुजरात के आलू कारोबारी भी इसमें आ गए हैं, सभी ऑल इंडिया के कोल्ड स्टोरेज के जो प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, ये सब भी इसी में आ गए हैं कि हाँ अब इस बात का समर्थन ये सभी लोग करने लगेंगे, पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा जो है आलू बिक जाएगा। अब पंजाब में भी हालत जो है थोड़ा थोड़ा आज भी सुधार हुआ है। अब देखिए कल जो है रविवार पड़ेगा, अब नेक्स्ट डे मंडे से देख लीजिएगा पंजाब में भी जो है पचास या सौ रुपये की तेज़ी आ जाएगी। तो ऐसे में तेज़ी जो है आने वाले समय में बढ़ेगी, क्योंकि अब मैं आपको एक और बड़ी छोटी सी बात कहूँगा, क्योंकि इस समय मंडियों में जो आलू आ रहा है वो डंप का आलू आ रहा है पंजाब में, और जो इधर जो है थोड़ा जो आलू आ रहा है वो थोड़ा बहुत जो कहीं ना कहीं डंप लगा है तो फर्रुखाबाद से मंडी में आ रहा है। तो ऐसे में वो आलू जो गर्मी वाला आलू मंडी में आ रहा है वही तो मार्केट को ख़राब किए हुए है। यदि आप ये डंप लगाने की अपेक्षा कोल्ड स्टोरेज में रखते तो आज आलू के रेट और अच्छे होते, लेकिन आप लोग सौ रुपये बचाने के चक्कर में, वैसे ही आलू की शॉर्टेज है और आप उसमें भी सौ रुपये बचाने के चक्कर में पेड़ के नीचे या घरों में जो है कट्टों के रखे हुए हैं या जो धान की पुआल होती है उसके आलू को दबाए हुए हैं, तो इससे गुणवत्ता ख़राब होती है और टेम्परेचर आप देख रहे हैं चालीस इकतालीस डिग्री के आसपास पहुंच गया है। तो कहीं ना कहीं आलू की गुणवत्ता को ये प्रभावित कर रहा है, जिससे आलू के दाम जो है कोई पकड़ ही नहीं रहा है। तो ऐसे में आप लोगों को मैं सलाह यही दूंगा कि आप जो है डंप को ख़त्म करिए या आप कोल्ड स्टोरेज आलू कहिए, क्योंकि जिस वर्ष आलू तेज़ होता है उस वर्ष डंप लगाने की किसी को आवश्यकता नहीं। तो उत्तर प्रदेश उसका स्पष्ट उदाहरण है। उत्तर प्रदेश में नाम मात्र के डंप हैं जो कि महज दो या तीन दिन में ख़त्म। पहले जो है डंप जो है मई तक चलते थे, अब महज अप्रैल में दो तारीख भी नहीं पकड़ेगा, इतना कम डंप लगा है। तो सभी तेज़ी इसी वजह से है। कन्नौज में के नाम पर क्या आ जाता है, डंप लगे थे और कन्नौज में भी अब जो है कोल्ड स्टोरेज की गेट खुल गए, अच्छी ना ओपनिंग हो रही है। कन्नौज हो, कन्नौज से आज जो सूचना मिली है वो बारह सौ रुपये प्रति कट्टे की आलू की मिली है। बाराबंकी से आपका बारह सौ इक्कीस रुपये की मिली है, जो कि आर वन का है। तो एक बहुत अच्छी असीम संभावनाएं आलू के रेटों में देखने को मिल रही है। आज बाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल थे, राजेंद्र वन का आलू खुला है तो आने वाले दिनों में ये जो है अट्ठाईस सौ का भी आंकड़ा पार करेगा, तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल का आंकड़ा भी पार करेगा। ये मेरा अपना व्यक्तिगत ओपिनियन है, इसे किसी अन्यथा की स्थिति में मत लीजिएगा। और जैसे ही आलू आपका तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल बिके, तुरंत आप जो है चैनल पर कमेंट जरूर कर दीजिएगा, सोनू भाई तुम्हारी बात पूरी हो गई। क्योंकि सोनू चौधरी जो कहेगा ना वो दावे के साथ कहेगा, पत्थर की लकीर मिलेगी उसे किसी का बाप नहीं मेट सकता है। मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, यदि आज आप मेरे साथ जुड़े रहे इस साल, तो आप सभी को, चाहे आप कोल्ड मालिक हों, व्यापारी हों, आड़ती हों, किसान हों या मंदड़िया हों, सबको बेनिफिट मिलेगा। आशा है आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद भी आई होगी। अगर पसंद आई हो तो किसान हित में ज़्यादा से ज़्यादा कोल्ड कोल्ड हित में या उसमें शेयर ज़रूर कीजिएगा। लेकिन जो टरकेश्वर में आज जो कोल्ड स्टोरेज के साथ में कोल्ड स्टोरेज में जो हादसा हुआ है उसके प्रति कोल्ड मालिकों के साथ हमारी गहरी संवेदना है। नुकसान बड़े स्तर पर है तो इसकी भरपाई भी मुश्किल है। हालांकि कब तक कितना रिकवर करते हैं और कितना नुकसान हुआ है इसका जो ब्यौरा जो है कोल्ड मालिक ही दे पाएंगे। लेकिन मैं यहाँ पे ये बात कहने पाने की स्थिति में हूँ कि नुकसान बड़े स्तर पर है। कोल्ड मालिक के प्रति हमारी गहरी संवेदनाएं हैं।